नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Shri Motors के आपके अपने चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त महेंद्र और आज आपके लिए लेकर आया हूं फोर्ड की वो शानदार गाड़ी कि भैया इसको लेना क्यों बनता है, ये सारी चीज़ें बताऊंगा मैं। सबसे पहला ये फोर्ड की जो गाड़ी है, मैन्युफैक्चरिंग ईयर दे रहा हूँ आपको 2018 और सिर्फ गाड़ी की प्राइस सुनेंगे कितनी है तो मज़ा आ जाएगा। डीजल गाड़ी, वो भी टॉप मॉडल यानी कि TITANIUM, और चली हुई बिल्कुल ना के बराबर। इस ना के बराबर चली हुई 2018 की गाड़ी के लिए जो प्राइस हमने डिसाइड किया है भैया वो है सिर्फ और सिर्फ पाँच लाख पिचासी हज़ार रुपये। अब देखिए भैया पाँच पिचासी में क्या कंडीशन की गाड़ी, क्या मिल रहा है, क्या क्या फीचर्स मिलने वाले हैं, आइए देखते हैं गाड़ी को हम चारों तरफ से। तो सबसे पहले बात करते हैं हम गाड़ी के फ्रंट से। तो फ्रंट में जैसा कि आप देख रहे हैं ये डीजल गाड़ी जो है फ्रंट में, तो इसका लुक मैं आपको पहले के वीडियो में बता ही चुका हूँ भैया। कुछ विदेश की ऐसी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं जिनका नाम चलता है भैया, और जेम्स बॉन्ड भी यूज़ कर चुका है उस गाड़ी को, उससे मिलता जुलता फ्रंट है। क्योंकि ये टॉप मॉडल है यानी कि TITANIUM, तो इसमें आपको फॉग लैम्प भी मिलेगा और आगे जो ग्रिल देख रहे हैं वो भी पूरी मिलेगी क्रोम की। बम्पर की कंडीशन देखिए, बोनट की कंडीशन देखिए, ग्रिल की कंडीशन देखिए, गाड़ी में कहीं से लेकर कहीं तक तो कोई भी चीज़ डैमेज नहीं है और एक भी डेंट और स्क्रैच नहीं है। आइए अब देख लेते हैं हम गाड़ी को लेफ्ट से। तो अब देखते हैं गाड़ी को हम राइट साइड से। जैसा कि आप गाड़ी को देख रहे हैं राइट साइड से गाड़ी बिल्कुल मिंट कंडीशन में है। गाड़ी पर कहीं पर भी कोई भी स्क्रैच नहीं है। एक दो छोटे मोटे डेंट थे जिनको मैंने ड्राई डेंट में ओके करवा लिया और गाड़ी का जो पेंट है पूरा कंपनी पेंट पर यानी कि ओरिजिनल है। बात करते हैं टायरों की, तो गाड़ी मेरी सिर्फ छाछठ हज़ार यानी कि 66,000 चली हुई है। तो टायर हमने डलवा दिए बिल्कुल ब्रांड न्यू, यानी कि चलने वाले हैं अब पचास हज़ार किलोमीटर तक। अलॉय व्हील की कंडीशन देखेंगे तो स्क्रैचलेस अलॉय व्हील है, जैसी बॉडी है वैसे ही टायर है। साइड से मैं आपको बता दूं कि भैया ये जो इसके अंदर आपको ग्लासेस मिलने वाले हैं ये electric adjust plus auto folded मिलने वाले हैं। अब गाड़ी को हम देखते हैं पीछे से और बूट स्पेस। तो चलिए देखते हैं अब गाड़ी को पीछे से। जैसा कि मैंने बताया था कि ये मेरी फोर्ड की FIGO ASPIRE है जो कि TITANIUM यानी कि टॉप मॉडल है और डीजल है। पीछे से आप देखेंगे तो गाड़ी के बम्पर की बात करते हैं, टेल लैम्प्स की बात करते हैं, तो सब कुछ शानदार क्लीन एंड नीट है। अगर डिक्की को भी देखा जाएगा, टेल गेट को, वो भी बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। गाड़ी कहीं से कोई डेंट स्क्रैच कुछ भी नहीं मिलेगा। अब बात करते हैं फीचर्स की, तो फीचर्स में हम देखेंगे सबसे पहले हमें आप यहाँ देखेंगे पार्किंग सेंसर भी मिल रहे हैं, आफ्टर मार्केट कैमरा भी लगा हुआ है। और यहीं देखते हैं अब डिक्की को, तो हमारे बूट स्पेस की बात करते हैं, बूट भी एकदम क्लीन एंड नीट है और करीब करीब मेरे हिसाब से ये 500 लीटर के आसपास का बूट स्पेस इसमें मिलने वाला है। आइए अब देखते हैं गाड़ी को लेफ्ट साइड से। तो चलिए गाड़ी की लेफ्ट प्रोफाइल भी अब देख लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं गाड़ी मेरी यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरी लेफ्ट प्रोफाइल देखेंगे, कहीं से लेकर कहीं तक गाड़ी पे एक भी स्क्रैच नहीं मिलेगा। जैसा कि मैंने आपको बताया था गाड़ी मेरी पूरी ओरिजिनल कंडीशन पे है और मैक्सिमम तो नहीं पूरा ही ओरिजिनल पेंट पे है। और टायर की कंडीशन तो क्योंकि जैसा मैंने बताया चारों ही टायर नए डाले हुए हैं भैया, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। चलिए अब देखते हैं इंटीरियर कि इसका इंटीरियर में हमें क्या-क्या मिलने वाला है। तो चलिए इंटीरियर को देख लेते हैं, इंटीरियर में हमें क्या-क्या मिलने वाला है। जैसा कि मैंने आपको बताया था ये TITANIUM गाड़ी है हमारी डीजल, तो इसके अंदर एक छोटा सा चेंज किया हुआ है, कस्टमर ने आफ्टर मार्केट एक शानदार सा एंड्रॉइड का प्लेयर लगाया है, जिससे गाड़ी की खूबसूरती बढ़ गई और साथ ही में अटैच हो गया इसमें रिवर्स कैमरा। वही मिलने वाला है यहाँ क्लाइमेट्रॉनिक एसी। और साथ ही में स्टेयरिंग पर देखेंगे तो कुछ स्टेयरिंग माउंट कंट्रोल्स दिखेंगे जो कि ऑडियो को कंट्रोल करते हैं। और ये जैसा कि मैंने बताया था टॉप मॉडल है, तो इसके अंदर हमें चारों ही डोर पे पावर विंडो मिलने वाला है। और एसी तो मैंने आपको बता ही चुका हूँ कि क्लाइमेट्रॉनिक मिलने वाला है। मैट की बात करते हैं तो फोर डी मैट्स दिए हुए हैं गाड़ी के अंदर। सीट कवर का अगर देखेंगे कंडीशन तो वो भी बहुत शानदार है। आइए गाड़ी को एक बार पीछे से भी देख लेते हैं कि गाड़ी हमारी पीछे से कैसी है। गाड़ी को पीछे से भी देखिए, बिल्कुल शानदार कंडीशन में रखी हुई है गाड़ी, कहीं से लेकर कहीं तक कोई सीट कवर फटा हुआ नहीं है, गाड़ी कहीं से कोई गंदी नहीं है, क्योंकि हमने इसके अंदर बिल्कुल डिटेलिंग वॉश करवा के इंटर क्लीन पूरा करवा चुके हैं। रूफ की कंडीशन देखेंगे तो वो भी आपको मिलने वाली है शानदार। तो बस इस शानदार गाड़ी के अब कुछ डिटेल आपको एक बार वापस से बताने जा रहा हूँ, तो चलिए बात करते हैं डिटेल्स की। तो आइए बात करते हैं गाड़ी की डिटेल्स की। जैसा कि मैंने बताया था गाड़ी मेरी 2018 की है और ऑनर सीरियल फर्स्ट है। गाड़ी हमारी सिर्फ और सिर्फ छियासठ हज़ार यानी कि 66,000 चली हुई है। ये डीजल गाड़ी भैया, जिसका प्राइस हमने रखा है पाँच लाख पिचासी हज़ार रुपये। गाड़ी की खूबियाँ तो इतनी सारी, इतनी विशेषताएं हैं कि ये प्राइस भी इसके लिए मुझे तो कम लगता है, लेकिन फिर भी आप हमारे अच्छे कस्टमर हैं तो आपके लिए हमारी कोशिश होती है कि अच्छी से अच्छी डील लेके आएँ। तो भैया ये बहुत ही बेस्ट डील है। और इस गाड़ी की जो सबसे बड़ी मेन खासियत है वो मुझे लगता है इसका माइलेज, जो कि हाईवे पे हमें 20 से लेके 25 तक का आराम से निकालती है। गाड़ी को किसी भी कंडीशन में चलाएं, नो डाउट ये 20 से लेके 25 का एवरेज आपको बिल्कुल देगी। तो भैया वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि ऐसी ही जोरदार और शानदार गाड़ियां मैं आपके लिए रोज़ लेकर आता रहूं। जल्द मुलाकात हुई ऐसी जोरदार गाड़ी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।